नमस्कार दोस्तों। दोस्तों इस तरह की जो lithium ion battery आप मार्केट से ख़रीद के लाते हैं और उसमें अगर आपका वायर नहीं जुड़ा, यानी इस पर जो जो भी आपका प्लस माइनस का वायर नहीं जुड़ा हुआ है, तो इस पर सोल्डर लगा के इस पर वायर को जोड़ना पड़ता है। लेकिन काफ़ी लोगों को दिक्कत होता है कि इस पर Soldering लगता नहीं और वायर जल्दी से जुड़ता नहीं है। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि आपको इस पर सोल्डर करने के लिए कौन सा वायर लेना चाहिए, कौन सा आपको आयरन लेना चाहिए जिससे आपका इस पर अच्छे से Soldering हो सके। तो दोस्तों सबसे पहले देखिए, आप जब कोई भी battery लेते हैं तो उस पर सोल्डर करने के लिए सबसे पहला जो आपका ये होता है कि आपको जो पेस्ट है वो पेस्ट अच्छी कंपनी का लेना होगा। यानी मैं जो क्यूफिक्स का यूज करता हूँ, आप कोशिश करिए क्यूफिक्स का अगर आपको मिल जाता है पेस्ट तो इसका यूज आप करिए। उसके बाद जो सोल्डर है, यहाँ भारती का हम सोल्डर यूज करते हैं। अगर आपके यहाँ भारती का सोल्डर मिल जाता है, इसका जो देखिए इसका जो ग्रेड है वो साठ चालीस का है, साठ चालीस का ग्रेड आपको मिलता है तो आप यही सोल्डर लीजिए, ये बहुत ही अच्छा काम करता है। अब बात आती है, अब सोल्डर देखिए कुछ लोग करते हैं क्या, जब आप battery लेते हैं तो इस पर क्या करते हैं, सीधा कोई वायर लेंगे या सोल्डर लेंगे और यहाँ पे उसे देखिए यहाँ से सोल्ड करने लगते हैं। जैसे यहाँ की देखिए सोल्डर करने लगते हैं, लेकिन यहाँ सोल्डर लगाते से देखिए यहाँ लगाने से अच्छी तरह से चिपकता नहीं, आप देख सकते हैं अच्छी तरह से चिपकता नहीं है और फिर वो सोल्डर देखिए यहाँ से हट जाता है। देखिए इस तरह से वो हट जाता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, कोई भी एक नुकीला चीज़ लेना है, जैसे कि आपके पास मान लीजिए इस तरह का कोई टूल हो या कोई पेचकस हो या कोई चाकू, मतलब कोई नुकीला चीज़ हो, ठीक है, उसको ले लेना है। और इस battery पे आपको जिधर भी है दोनों साइड चूँकि जोड़ना है, तो जिस साइड में जोड़ना है वहाँ पे आपको इस चिमटी या पेचकस से ऐसे ऐसे देखिए यहाँ पे ऐसे ऐसे वहाँ थोड़ा सा खुरच देना है। तो यहाँ मैं इसे खुरच देता हूँ। अब खुरच देने के बाद आप देखेंगे यहाँ अंदर जो है थोड़ा सा चमकीला हमको ये दिखने लगेगा, ठीक है। ऊपर का पॉलिश थोड़ा सा हट जाएगा और ये चमकीला दिखने लगेगा। अब इसके बाद डायरेक्ट आप नहीं जोड़ेंगे, अब क्या करेंगे, आप यहाँ पे थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे। तो थोड़ा सा पेस्ट लगाने के लिए देखिए आप, मैंने बोला कि फिक्स का ही पेस्ट यूज करिए, तो थोड़ा सा आप यहाँ पेस्ट लगा लेंगे। अब इसके बाद यहाँ पे आप सोल्डर का यूज करेंगे। तो यहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ थोड़ा, देखिए अब यहाँ आप जैसे ही सोल्डर रखेंगे तो आप देख सकते हैं कि वहाँ सोल्डर जो है तुरंत ही यहाँ पकड़ लिया। अब इसे आप हटाने लगेंगे, देखिए हटाएंगे देखिए, अगर आप इसे हटाना भी चाहेंगे तो ये सोल्डर अब आपका नहीं हटेगा। अब दोस्तों बात मैंने किया कि आयरन कौन सा आपको लेना चाहिए, तो भाई देखिए आयरन आप कम से कम 25 वाट का आयरन लेंगे, वो किसी भी कंपनी का है, कोई मैटर नहीं है। बस आयरन जो आप लेंगे अब उसको हीट आपको कितना देना है। अगर आपके यहाँ वोल्टेज 220 230 वोल्टेज है तो उतना पे आपका आयरन अच्छी तरह से हीट होगा। और आयरन को हीट है बढ़िया से नहीं, इसको पहचानने के लिए आप देखिए जब पेस्ट में इसे डुबाएंगे, यहाँ पेस्ट में जैसे ही डुबाएंगे तो आप जैसे देखते हैं तेल में पानी डाल दिया जाए, गर्म तेल में पानी, तो जो छनछनाहट की आवाज़ निकलती है वही छनछनाहट यहाँ पेस्ट में डालने के बाद यहाँ होती है। तो इस तरह से जब आपका ये छनछनाहट आने लगे, समझिए आपका आयरन बहुत अच्छी तरह से हीट है। अब दोस्तों वायर इसमें आपको कौन सा जोड़ना है, मार्केट में तमाम तरह के जैसे आपका ये चाइना वायर आते हैं जो कि उसमें लोहा मिश्रित होता है, वो जो वायर होता है यहाँ पे सोल्ड नहीं होता है, जो कि उसका भी पेस्ट आ गया है, आप उसका पेस्ट लाएंगे तो चाइना वायर को भी सोल्ड कर सकते हैं। लेकिन अगर वो पेस्ट नहीं है तो आप इस पर चाइना वायर को जोड़ नहीं सकते हैं। अब यहाँ कॉपर वायर देखिए तमाम तरह के आते हैं, जैसे कि यहाँ देखिए इस तरह के जो कॉपर वायर आते हैं, इसको भी थोड़ा जोड़ने में प्रॉब्लम होता है। पहले इसे आपको पेस्ट में डुबा के अच्छी तरह से यहाँ सोल्डर लगाना होगा, तभी से इसे पकड़ा पाएंगे। उसके बाद एक आता है देखिए स्टील वायर, इस तरह से आपको फ्लेक्सिबल वायर के नाम से मिलता है ये स्टील वायर, जो कि देखने में आपको देखिए इसे जब आप इसका जो पीसीबी हटाएंगे तो इसके अंदर का जो आपका वायर होगा वो सफ़ेद कलर का आपको दिखेगा। यहाँ देख सकते हैं, यहाँ सफ़ेद कलर का वायर आपको देखने को मिलेगा। इस तरह का वायर अगर आप लेते हैं तो आप जैसे ही यहाँ battery पे यानी सोल्डर इसे लगाएंगे, जैसे कि मैंने देखिए यहाँ सोल्डर लगाया हुआ पहले से, तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा सोल्डर यहाँ और ले लेना है। थोड़ा सा सोल्डर और लेके और यहाँ रख के जैसे ही आप रखेंगे तो आप देख सकते हैं जो हमारा वायर है वो बिल्कुल अच्छी तरह से चिपक चुका, अब ये छूटने वाला नहीं है। तो यही रहा दोस्तों यहाँ जो lithium ion battery पे Soldering करने का मैंने स्टेप बाय स्टेप तरीका बताया है कि कैसे आप battery पे बड़े आराम से Soldering को लगा सकते हैं। और एक चीज़ बता दें, अगर आपके पास भारती का रांगा नहीं है तो आप किसी भी अच्छी कंपनी के, जैसे सिरान का सोल्डर आता है और भी तमाम कंपनी का सोल्डर आता है जो जिसका ग्रेड अच्छा हो, वो सोल्डर आप ले सकते हैं। अगर आप इस तरह से अच्छा से नहीं जोड़ते तो आपका जोड़ते जोड़ते battery गर्म हो जाएगा और battery ख़राब भी हो जाएगा। और ऐसे आपका अच्छी तरह से Soldering हुआ रहेगा तो प्रॉपर तरीके से चलेगा भी और चार्जिंग भी अच्छी तरह से होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।